नमस्कार दोस्तों, मैं हूं saroj और आप सबका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube channel supporting saroj पे। दोस्तों कैसे आप लोग, उम्मीद करता हूं सब कोई ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों आज इस video में बात करने वाला हूं एक नया LIC agent, new LIC agent जिसका हम एजेंसी कोड लिया हुआ ऑलमोस्ट एक महीना, दो महीना, तीन महीना या फिर ज़्यादा से ज़्यादा छः महीना या एक साल हुआ है, वो आज के डेट में इस साल दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, 2021 में कैसे MDRT कर सकता है। MDRT जो एक बैच होता है वो कैसे अचीवमेंट, वो कैसे अचीव कर सकता है। न्यू एजेंट जिसके पास फ्रेश एजेंसी कोड है, जिसका कोई कस्टमर बेल्ट नहीं है, जिसका ज़्यादा से ज़्यादा अगर न्यू बिजनेस होगा, नया, नया प्रपोजल दिया होगा, हार्डली बहुत ज़्यादा होगा तो 10 होगा, तो 3 4 5 6 7 10 या 15 ऐसे मतलब बस बिजनेस दिया है। जब न्यूली बॉर्न एजेंट है, एजेंसी LIC एजेंसी में अभी प-, प-, कदम रखा है, वो कैसे MDRT तक पहुंच सकता है, पहले ही साल 2021 में कैसे वो MDRT तक पहुंच सकता है, इसके बारे में इस video में बात करने वाले हैं। दोस्तों आप अगर एक LIC agent है, अगर न्यू एजेंट है, तो आपको ये video हर हाल में पूरा देखना चाहिए। और आप अगर ये video देखते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि आपको MDRT के बारे में भी सोचना चाहिए भी या नहीं, आपका MDRT हो सकता भी है या नहीं, या अगर हो सकता है तो कैसे। अगर आप इस चैनल पर पहली दफ़ा हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon जरूर दबा देना, क्योंकि इस प्रकार का सपोर्टिव video हमारे चैनल पे आते रहते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए और आप लोग का डिले ना कराते हुए स्टार्ट करते हैं, टॉपिक पे आते हैं डायरेक्टली। तो दोस्तों आज के डेट में जितना भी नया एजेंट है सब कोई ऑनलाइन बहुत सारा ट्रेनिंग लेते हैं। मैं भी लेता हूं, मैं भी एक LIC agent हूं। ऑनलाइन ट्रेनिंग लेते हैं, जैसे कि यूट्यूब में लेते हैं। यूट्यूब में बहुत सारा ट्रेनर है, बहुत सारा मोटिवेशन स्पीकर है और बहुत सारे एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस, अम, इंश्योरेंस लाइनअप में, इंश्योरेंस इंडस्ट्री में बहुत एक्सपीरियंस लोग हैं जो बहुत सारा ट्रेनिंग देते हैं, वो सारा ट्रेनिंग लेते हैं। तो दोस्तों वो सारा जो ट्रेनिंग होता है ना, वो लोग ये सिचुएशन पार करके आ चुका है, 10 साल पहले, 15 साल पहले पार करके आ चुका है, अभी ग्राउंड लेवल पे नहीं है, याद रखिएगा एक चीज़। तो वो लोग उस हिसाब से देता है जो लोग उन लोगों को बताते हैं, खुद प्रैक्टिकली एक्सपीरियंस नहीं करते हैं। लेकिन आज मैं आपको जो बताने वाला हूँ ये प्रैक्टिकली एक्सपीरियंस के अनुसार मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आपको प्रैक्टिकल नॉलेज मिलेगा, पहली बात। और दूसरी बात, वो लोग जो बताते हैं ना, वो कभी भी नया एजेंट के लिए कभी भी वो कामगर होता नहीं है, क्योंकि जिसके पास 10 भी पॉलिसी नहीं दिया है, जिसका कोई कस्टमर बेल्ट नहीं है अभी तक, एक नया एजेंट का कोई कस्टमर बेल्ट नहीं होता है, स्टार्ट होता है। मैक्सिमम लोग अभी तक, अगर आप 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना एजेंसी लिए हैं या फिर ज़्यादा से ज़्यादा 1 साल हुआ है, तो 90% लोग आपका परिचित नाइन्टी परसेंट परिचित जानता नहीं है कि आप LIC करते हैं, आप एजेंसी लिए हुए हैं। और आपको बताने में भी थोड़ा बहुत साइनेस आता है स्टार्टिंग में, पहला एक साल दो साल साइनेस आता है सबका। तो दोस्तों ये ये सिचुएशन है, ये प्रॉब्लम है। वो लोग किसके बारे में बात करते हैं, जिसका दस साल हो गया एजेंसी में, जिसका पाँच साल हो गया, जिसका एक कस्टमर बेल्ट है, 200-400 फैमिली के साथ क्लाइंट बेस है, उन लोग के लिए बात करते हैं कि आप कैसे MDRT कर सकते हैं। फटाफट आपको एक साल में तीन चार MDRT हो जाएगा, सीओटी हो जाएगा, टीओटी हो जाएगा, ऐसे बात करते हैं। लेकिन नया एजेंट के लिए ये कारगर कभी भी साबित नहीं होता है। तो नया एजेंट को कैसे MDRT हो सकता है, पहली बात मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा साफ साफ। देखिए मेरे चैनल पे मैं जो भी LIC को लेके video देता हूँ, जो भी वीडियोस आता है मेरा, वो साफ तरीके से मोटा मोटा भाषा में आता है, आप लोगों को समझ में आएगा। तो एक चीज़ सबसे पहले आप लोग याद रखिए कि आपको अभी MDRT के बारे में सोचना नहीं है। सही बात बता रहा हूँ, सोचना नहीं MDRT, MDRT होगा आपका, आपका इसी साल MDRT होगा, लेकिन MDRT के बारे में सोचना नहीं है। क्योंकि अगर आप MDRT के बारे में सोचते हो तो आपको आपका और वो सारा जितना भी एक्सपीरियंस ट्रेनर है जो यूट्यूब में वीडियोस देते हैं, जो यूट्यूब में आपको ट्रेनिंग देते हैं अपने चैनल को चलाने के लिए, उस हिसाब से जो आपको जो प्रोसेस देते हैं उस प्रोसेस में आप कभी भी जा नहीं पाइएगा। आपको बारह महीना का आपका टारगेट दे देगा, बारह महीना टारगेट को आपको छः महीना में डिवाइड करेगा, फिर छः महीना का तीन महीना में, तीन महीना को एक महीना में, एक महीना को वीकली में आपको डिवाइड करेगा। तो वीकली में आपको इतना बिजनेस लाना है और आपको वीकली बिजनेस इतना आएगा नहीं तो आप डिमोटिवेट हो जाओगे, डिमोरलाइज हो जाएंगे आप। और आपका इस लाइनअप में इतना अच्छा एक इंडस्ट्री है, इतना अच्छा आपका करियर जो आगे फ्यूचर में रेडी है, उसको उससे आप डिमोटिवेट हो जाओगे। तो दोस्तों क्यों क्यों ऐसा होगा? क्योंकि आपके पास क्लाइंट बेस अभी नहीं है। याद रखिए आपके पास क्लाइंट बेस नहीं है, आप मार्केट तैयार कर रहे हैं। आपका काम है अभी मार्केट तैयार करना, आपको एक क्लाइंट बेस तैयार करना है, आपको सौ फैमिली का एक क्लाइंट बेस रेडी रखना है। अगर वैसा क्लाइंट बेस आप जब तक रेडी नहीं कर पाओगे तब तक आप जब चाहे जैसे चाहे जितना चाहे बिजनेस नहीं निकाल पाओगे, ये याद रखिएगा। तो आपका अभी MDRT आपको बिजनेस निकालने के बारे में नहीं सोचना है, आपको अभी सोचना है कि मुझे क्लाइंट बेस रेडी रखना है, आपको क्लाइंट रेडी करना है, आपको सौ फैमिली के साथ क्लाइंट बेस बनाना है। आपका काम है अभी मार्केट बनाना, आपको अभी बिजनेस निकालना नहीं। बिजनेस ऑटोमेटिक होता है, बिजनेस ऑटोमेटिक आएगा, आपका काम है मार्केट क्रिएट करना। तो सबसे पहले आपको तो ये सोच के लेके जाना है, जिसका दस से कम पॉलिसी पॉलिसी अभी तक हुआ है अपने ज़िंदगी में, एक महीना दो महीना तीन महीना या एक साल ज़्यादा से ज़्यादा एजेंसी लिया हुआ है, आपको तो इतना सोचना है पहले मार्केट बनाओ, मार्केट बनेगा आपको, आप एडवर्टाइज करो, आपको सबको बताओ, आपके जितना भी आपका जानकारी में है सबको, बस एक भी इंसान नहीं होना चाहिए कि जिसको पता नहीं हो कि आप LIC एजेंसी लिए हो, आपके LIC करवाते हो, आप LIC का एडवाइज़र हो, consultant हो, सबको पता होना चाहिए आपको ये मार्केट। फिर जब आपका ये मार्केट धीरे धीरे होगा ना, तभी आपका बिजनेस निकल के आएगा। और कभी भी नया एजेंट, जो भी जितना भी एजेंट होता है, जो भी एजेंट MDRT करता है, आपको दस हज़ार, बीस हज़ार एवरेज पॉलिसी में कभी MDRT होता नहीं है बॉस, मान लो मेरा बात। आप अगर दस, सिंपल सा फंडा है, मोटा भाषा में बताने का कोशिश कर रहा हूँ, आप अगर दस हज़ार रुपया एवरेज पॉलिसी निकालते हो तो आपको MDRT करने के लिए चार सौ पॉलिसी करना पड़ेगा, याद रखिए। दस हज़ार रुपया का एवरेज मैं बता रहा हूँ, एवरेज पॉलिसी, तो आपको चार सौ पॉलिसी करना पड़ेगा। तो चार सौ पॉलिसी तीन सौ पैंसठ दिन में, यानी हर दिन एक से ज़्यादा, मतलब डेढ़ पॉलिसी के आसपास आपको करना पड़ेगा हर दिन, यानी हफ्ता में आपको दस पॉलिसी करना पड़ेगा, जो कि एक नया एजेंट के लिए कभी भी पॉसिबल नहीं होता है, बहुत मुश्किल होता है। तो ये चीज़ नामुमकिन कुछ भी नहीं होता है मेरे दोस्त, लेकिन 99% इसमें अगर ऐसा सोच के चले गए तो 99% इसमें फेल होता है, और 99% अगर फेल होगा, उस 99% में 99% डिमोटिवेट होके अपना पहले साल ही काम छोड़ के चल जाएगा, और इतना अच्छा एक कैरियर जो फ्यूचर में रेडी है वो को उसको गंवा देंगे। तो आपको अभी सोचना क्या है, मार्केट रेडी रखना है, और धीरे-धीरे आपको कस्टमर बेस जैसे जैसे बढ़ेगा, आपको छोटा पैक अभी भरना है। छोटा पैक अगर बेचोगे आप तो आपका बड़ा पैक ऑटोमेटिकली आएगा। आप कोई भी दूसरा कंपनी का बिजनेस मेथड ले लो, कोई भी, अगर आपका बड़ा कोई शैम्पू का कंपनी हम मानते हैं, मान लो तो लॉरियल, लॉरियल का छोटा पैक अगर नहीं बिकेगा ना मेरे भाई, तो बड़ा पैक कभी नहीं बिकेगा। तो याद रखना, किसी भी अगर आशीर्वाद का एक केजी वाला आटा का पैक नहीं बिकेगा ना, तो उसको पचास केजी वाला आटा नहीं, कभी भी नहीं बिकेगा। तो आपको छोटा पैक से आपको छोटा पैक भेजना है, अभी अभी छोटा पैक भेजना, उसमें क्या आपका मार्केट रेडी होगा, उसी हिसाब से जैसे जैसे आपका मार्केट रेडी होगा आपको बड़ा क्लाइंट मिलेगा, आपको दो लाख, ढाई लाख, तीन लाख सालाना का पॉलिसी मिलेगा। जैसे आप अगर दो लाख, पाँच लाख का पॉलिसी जैसे करने लगोगे, आपका डेफिनेटली ऑटोमेटिकली आपका MDRT हो जाएगा। आप अगर छः महीना आप अभी पहला तीन महीना, अभी पहला दो महीना, अभी पहला चार महीना आप दे दो, बस मार्केट रेडी करना है, छोटा छोटा पैक। अगले तीन महीना उस मार्केट में आपको अच्छा सर्विसिंग, अच्छा सर्विसिंग करना है, और फिर अगला जो छः महीना होगा, आखिरी का छः महीना, उसमें आप MDRT के लिए भागोगे, डेफिनेटली हो जाएगा। याद रखो मेरा बात, थोड़ा ध्यान से सुनो, मेरा जो मैंने जो प्रोसेस बताया यही आपका कारगर साबित होगा आज के मार्केट में। आप नया एजेंट हो, पहला तीन महीना आप सिर्फ मार्केट बनाना है, आपको आपको बिजनेस के बारे में सोचना नहीं है, डिमोटिवेट भी नहीं होना, आपको एक भी बिजनेस नहीं आया लेकिन फिर भी डिमोटिवेट नहीं होना है। आपको करना क्या है, पूरा पूरी मार्केट बनाना है, मार्केट में बस मार्केट में बस घूमना है आपको, लोगों से बात करना है। कैलेंडर अगर आप छपाए हो तो कैलेंडर आपको देना है लोगों को, आपका विजिटिंग कार्ड अगर छपा है तो विजिटिंग कार्ड देना है। बस लोगों से LIC के बारे में बात करना है कि आप LIC करवाते हो, ये ये प्लान है, ऐसा ऐसा, तो ऐसा चीज़ है आपको करना है। बस तीन महीना आपको सिर्फ मार्केट, उसमें आपका बिजनेस भी निकल के आएगा, आपका खर्चा भी निकल जाएगा। अगला तीन महीना उसी बिजनेस जो निकला उसी को सर्विस इतना अच्छा दो कि आप जिस जगह पे हो उसमें जाओ, रसीद देने के लिए जाओ, आपका पैसा प्रीमियम कलेक्शन के लिए जाओ, आपको उन लोगों से बात करने के लिए जाओ। अगला तीन महीना सर्विसिंग आप इतना अच्छा दो, फिर अगला जो तीन महीना जो सर्विसिंग दोगे आपका मार्केट अच्छा रेडी हो जाएगा। फिर अगला छः महीना जैसे होगा, फिर आखिरी का दो क्वार्टर उसमें आप सिर्फ MDRT के लिए भागो, आपको डेफिनेटली वहाँ से MDRT निकल के आएगा। तो दोस्तों ऐसे करना है आपको MDRT। आप अगर नया एजेंट हो और जिसके पास 100, 200, 500, हज़ार का क्लाइंट बेस है उसका तो वैसे ही यूं ही चुटकी बजाते MDRT हो जाएगा, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो नया एजेंट है उन भाइयों के लिए मैंने ये video लाया और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये पसंद आया होगा। और एक चीज़ हमेशा याद रखना, कभी भी दस हज़ार एवरेज पॉलिसी से आप MDRT कर नहीं सकते। कोई भी COT करता है, TOT करता है, उसका पचास साठ सौ पॉलिसी में ही होता है। तो सोचिए कितना किस लेवल का पॉलिसी वो लोग सेल करते हैं। तो आपको भी उस जगह पे पहुंचना है, लेकिन शुरुआत छोटा से ही होता है मेरे भाई। तो दोस्तों आपको अभी मार्केट बनाना है। उम्मीद करता हूँ आपको video और ये इन्फॉर्मेशन पसंद आया होगा। दोस्तों मैंने कोशिश किया वैसे एजेंट को, नया एजेंट जो कि स्टार्ट किया है अभी। दोस्तों मैं भी स्टार्ट किया हूँ, मेरा भी ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, मेरा भी बहुत कम समय हुआ है, दो तीन साल हुआ है एजेंसी को लेते हुए। और लेकिन मैं इस प्रैक्टिकल, मुझे मार्केट में मैं जाता हूँ तो मुझे ये चीज़ मुझे समझ में आता है, ये फेस करता हूँ, इसीलिए आपको प्रैक्टिकल इन्फॉर्मेशन दे पाता हूँ और देता हूँ। तो दोस्तों इसीलिए आप सबको जो एक नया एजेंट है जिसका एक महीना, दो महीना, चार महीना, छः महीना, एक साल, डेढ़ साल हुआ है या फिर दस से कम पॉलिसी आप भेजें, उन लोग के लिए ऐसी इन्फॉर्मेशन दे पाया हूँ, देने की कोशिश किया कि उन लोग के लिए एक ऐसे इन्फॉर्मेशन आए जो कि उन लोग डिमोटिवेट ना हो। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो डेफिनेटली एक लाइक तो बनता है मेरे भाई। अगर पसंद नहीं आया तो दिल खोल के डिसलाइक करो और कमेंट बॉक्स में रीज़न बताओ कि क्यों पसंद नहीं आया। और ऐसे भाइयों से मेरा रिक्वेस्ट है जो पहले ही साल MDRT किए हैं उन लोग जरूर कमेंट करके बताना, और जो दूसरे ही साल MDRT किए हैं, तीसरे साल MDRT किए हैं, उन लोग जरूर कमेंट करके बताना, क्योंकि ऐसे कमेंट करोगे तो मेरे भाइयों के जो व्यूअर्स हैं उन लोग को मोटिवेशन मिलेगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले video में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, मैं लेता हूँ विदा, जय हिंद।